Mokama, Gopalganj और Kudhni में अब कभी भी उपचुनाव हो सकते हैं और उपचुनाव का नाम सुनते ही तेजस्वी यादव के साथ साथ भाजपा के वो नेता एकदम खुश हो जाते होंगे, क्योंकि उनके लिए यह मौका जैसा है कि वो अपने सीटों को बढ़ा सकते हैं। आप समझिएगा इस बात को, लेकिन आज ना बात तेजस्वी यादव की होगी, ना बात भाजपा की होगी, बात होगी मुकेश सहनी की। हम आपको याद दिलाना चाहते हैं, हमने मुकेश सहनी का साक्षात्कार किया था तकरीबन एक महीने पहले, और उस वक्त मुकेश सहनी Mokama में होने वाले उपचुनाव की तैयारी कर रहे थे। उन्होंने कहा था कि हम हर वो उपचुनाव लड़ेंगे जो बिहार में लड़ा जाएगा और सारी पार्टियों को समझाएंगे कि हमारे पास हमारे कोर वोटर हैं, हमारे निषाद समाज के लोग हमारे साथ हैं, हमारे अति पिछड़े समाज के लोग हमारे साथ हैं। और ये बात तेजस्वी यादव और भाजपा के लिए मुकेश सहनी इनडायरेक्टली कह रहे थे। अब समझिए इस बात को, Gopalganj, Mokama और Kudhni में अगर उपचुनाव होता है, मुकेश सहनी अपना कैंडिडेट उतारते हैं तो क्या हो जाएगा। बोचहा में चुनाव हुआ था और क्या हुआ था ये आपको याद होगा। लोग कह रहे थे कि मुकेश सहनी को वोट नहीं मिलेंगे, लेकिन वोट मिल गए। और अगर Gopalganj, Mokama और Kudhni में उपचुनाव होता है, मुकेश सहनी अलग से अपना प्रत्याशी उतारते हैं, तब क्या होगा, ये बात तेजस्वी यादव और भाजपा वाले जानते हैं। बहरहाल इस वीडियो में हम इस बात का ही विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम prashant rai है। ये वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां Bhavani decor tiles, marble, granite और कोटा स्टोन बेचता है। अगर आपको अपने सपनों का घर बनवाना है और बहुत सस्ते में टाइल्स, ग्रेनाइट और मार्बल खरीदना है तो मुजफ्फरपुर के मां भवानी डेकोर के जो फोन नंबर दिख रहा है उस पर फोन करिए या उनके आउट, आउटलेट पर जाकर आप खरीद सकते हैं। और आपका घर दूर है तो मां भवानी को, कोटा स्टोन, टाइल्स, मार्बल और ग्रेनाइट आपके घर तक भी पहुंचा देता है। बहरहाल लौटते हैं मुकेश सहनी पर। मुकेश सहनी ने बोचहा में चुनाव लड़ा था और चुनाव के परिणाम आए थे तो भाजपा अवाक रह गई थी। भाजपा वो चुनाव हार गई थी और इसके बाद बवाल उठा कि अगर मुकेश सहनी हर उपचुनाव में या फिर हर विधानसभा सीट पर अगर अपना प्रत्याशी उतारते हैं तो क्या हर जगह ऐसा ही होगा। जाहिर सी बात है कि सबको लगता होगा कि मुकेश सहनी का अपना वोट नहीं है, लेकिन जब हमने बहुत सारा रिसर्च किया तो हमें मालूम चला कि देखिए निषाद समाज के लोग तो हैं, और जिस बात का, जिस परसेंटेज का दावा मुकेश सहनी हमेशा से करते रहे हैं कि हमारे पास इतना प्रतिशत वोट है, अगर उसका पांच सात प्रतिशत वोट भी अगर कन्वर्ट हो जाए तो Gopalganj, Mokama और Kudhni में खेल हो सकता है। खेल ऐसा कि तेजस्वी यादव और भाजपा एकदम दांतों तले उंगलियां दबा लेंगे और उनको लगेगा कि जिस आदमी को तो हम मान ही नहीं रहे थे कि ये आदमी लड़ाई में है, उस आदमी ने आखिर खेल कैसे कर दिया। आप समझिए, Mokama में और Kudhni में जब नए नए राजद के जो विधायक हैं उनको आया है कोर्ट से ऑर्डर कि उनका सजा हो गया है उनको और सजा होने के बाद उनकी विधायकी जानी रद्द है, तो उसके बाद उपचुनाव का होना तय है। और अगर वहां उपचुनाव होता है और उपचुनाव में मुकेश सहनी महागठबंधन के साथ नहीं जाते हैं, वो एनडीए के साथ भी नहीं जाते हैं, तब क्या होगा? तब ये होगा कि मुकेश सहनी तेजस्वी यादव के साथ साथ भाजपा को भी झटका देंगे। दो तीन दिन पहले एक खबर यह भी चली थी कि मुकेश सहनी से कांटेक्ट कर चुके हैं तेजस्वी यादव और आला कमान जो भाजपा का है वो भी मुकेश सहनी से कांटेक्ट में है और ये लोग चाहते हैं कि कैसे भी मुकेश सहनी इनके पाले में आ जाए। मतलब ये कि वो आदमी जो चार सीट जीतकर मंत्री बनता है, उसके विधायक भाजपा के द्वारा हथियार लिए जाते हैं, उसके बाद वो आदमी कहता है कि हम किसी भी पाले में नहीं जाएंगे। और आज स्थिति ऐसी बन गई है कि मुकेश सहनी प्रासंगिक हो गए हैं बिहार की राजनीति में। अगर Kudhni में, अगर Gopalganj में, अगर Mokama में मुकेश सहनी किसी के पक्ष में नहीं जाते हैं, अगर वो अपना प्रत्याशी अकेले उतार देते हैं, ये बात तो तय है कि वो वोट काटेंगे। वो किसका वोट काटेंगे? महागठबंधन का भी काट सकते हैं और भाजपा का भी थोड़ा बहुत काट ही सकते हैं। मुकेश सहनी चालाक आदमी है, अगर वो Gopalganj से किसी सवर्ण को उतार देते हैं तो सवर्ण का भी वोट कटेगा ही। और उसके बाद निषाद समाज के लिए तो वो दावा करते रहे हैं कि ये मेरा कोर वोटर है और ये कभी छिटक कर कहीं नहीं जाएगा। तो अगर मिला जुला कर हम बात करें Mokama का, Gopalganj का और Kudhni का, तो मुकेश सहनी खेल कर सकते हैं, एक ऐसा खेल जिसके बारे में तेजस्वी और भाजपा ने शायद सोचा नहीं होगा। और अगर उन लोगों ने सोचकर उनको अप्रोच कर दिया है तो वो चाहते होंगे कि मुकेश सहनी उनके पाले में चले जाए। बहरहाल मुकेश सहनी को राजनीतिक रूप से प्रासंगिक करना अभी के दौर में कहना मुश्किल है, क्योंकि उनके पास ना एक विधायक है, वो एमएलसी खुद थे जो अब नहीं है। लेकिन अगर Gopalganj, Mokama और Kudhni में मुकेश सहनी अकेले चुनाव लड़कर खेल करते हैं, तब 2024 और 25 के लिए उनकी जमीन बहुत मजबूत तैयार हो जाएगी, क्योंकि जो पार्टियां हैं वो बात समझ जाएंगी कि मुकेश सहनी के पास वोट है। और अगर मुकेश सहनी ऐसा नहीं करते हैं, वो किसी के साथ चले जाते हैं, तो भी उनके हाथ में लड्डू ही है, क्योंकि उस पार्टी से उनको सीट मिलेगा चुनाव लड़ने का और फिर उनकी जीत पक्की हो जाएगी। बहरहाल अब तक कोई अपडेट तो नहीं आया है, लेकिन देखिए राजनीतिक पंडित इस बात की चर्चा करने लगे हैं कि मुकेश सहनी किधर जाएंगे। अब देखना होगा कि मुकेश सहनी कहां जाते हैं। ऐसा कुछ भी अपडेट आएगा तो आपको हम इत्तला करेंगे। बाकी आप Janta Junction देखते रहिए। मेरा नाम prashant rai है। बहुत बहुत धन्यवाद।